हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आई स्मार्ट टैग में तो फ्रेंड आज मैं आपको बताने वाला हूँ विंडो टैन में 15 कीबोर्ट सॉटकट्स के बारे में जो कि स्मार्ट वर्क के लिए बहुत जरूरी है अगर आप भी स्मार्ट वर्क करना चाते हैं तो ये 15 सॉटकट आपको आ नहीं चाहिए उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहली सॉटकट की है Alt-Tab जब हम कई सारी अप्लिकेशनों में एक साथ काम कर रहे होते हैं तो एक अप्लिकेशन से दूसरी अप्लिकेशन या एक फाएल से दूसरी फाइल में जाने के लिए हम अक्सर माउस का यूज करते हैं वो काम आप keyword की मदद से भी कर सकते हैं, आपको simply press करना है alt और tab, alt प्रेस करके रखना है और tab को प्रेस करके एक application से दूसरी application में आप switch कर सकते हैं, जो हमारी दूसरी shortcut की है वो है window key plus d, जब आप कई सारी application में काम कर रहे होते हैं, कई सारी application खुली होती हैं और आपको desktop से कोई file लेनी हो, या desktop पर कुछ काम करना हो, तो desktop में जाने के लिए आपको सारी application मिनिमाइज करनी होती है, तो उसका जो simple सा shortcut तरीका है, keyboard की मदद से जो आप कर सकते हैं, वो है window key और d, जैसी आप window key और d सांथ में प्रेस करेंगे, तो जितनी भी application आपकी खुली हैं, वो सारी minimize हो जाएंगे, जो next keyword shortcut है, वो है control plus shift plus t, जब हम browser में कई सारे tab open करें होते हैं, और कोई tab गलती से हम से cut जाता है, तो उसके लिए उस tab को दोबारा reopen करने के लिए, हम control, shift और t का use करते हैं, जिससे कि वो tab दोबारा से reopen हो जाए, next हमारी जो shortcut की है, वो है control plus backspace, जब हम कोई document में backspace press करते हैं, तो उससे जो है simple जो है, एक letter delete होता है, अगर आप control plus backspace करेंगे, तो जो है entire word जो है आपका पूरा का पूरा delete होगा, ये भी एक अच्छा shortcut है, जिसे आप use कर सकते हैं, तो next shortcut जो हमारा है, वो है rename file, किसी file को rename करने के लिए हम अक्सर जो है mouse के use उससे जो है rename उस file को करते हैं, इसके लिए एक keyword shortcut भी है, आपको simply जो है जो है जो भी file rename करने है, उसे select करना है, f2 press करना है, और उसके बाद जो है उसका नाम दे देना है, ये simply जो है, एक window 10 में ये option है, आप सीधे जो है, f2 press करके भी जो है file को rename कर सकते हैं, next shortcut की है, वो है snap windows जब हमारी multiple application खुली होती है system में और हम चाहते हैं कि दोनों application जो है हमें 7 में window पे दिखाई दें, अपनी screen पे, तो उसके लिए जो shortcut की है, वो है window की और arrow, window की आपको press करनी है, और arrow press करना है, इसी तरीके से जो है, दूसरी वाली भी जो है, आप इस तरीके से side by side, दोनों application पे, एक time पे work कर सकते हैं, जो next shortcut है, हमारा वो है capture active window, normally हम जो है window का screenshot लेने के लिए, जो है print screen वाला key का use करते हैं, जो की keyword में होती है, लेकिन उस से क्या होता है, कि जो entire desktop है, जो भी हमारी screen है, वो पूरी capture होती है, लेकिन हम क्या चाहते हैं, कि सिर्फ ये जो active window है, सिर्फ ये capture हो, उसके लिए आपको जो है, अपने keyboard पे press करना है, all और print screen, ऐसा करने के बाद जो है, जो भी आपकी image है, वो जो है, clipboard में save हो जाएगी, और उसे आप जो है, कहीं पे भी जो है, paste कर सकते हैं, ये shortcut की भी जो है, काफी अच्छी है, आपको definitely इसे use करना चाहिए, next shortcut जो window key और I press करके, अपने window में जो है, direct settings open कर सकते हैं, next shortcut जो है, वो है, window key plus A, open action center खोलने के लिए, आप window key और A press करेंगे, तो ये वाले option जो है, आपको यहाँ पे open होके आ जाएंगे, तो ये भी एक अच्छा shortcut है, जहांसे आप कई सारी settings जो है, अपनी desktop में, या अपनी window में कर सकते हैं, next shortcut जो है, वो है, quick copy of a file, अगर आपको एक file की copy बनानी है, तो उसके लिए जो shortcut की है, वो है, control plus mouse, आपको control की press करके रखनी है, और mouse की मदद से जो है, अपनी जो है, file को drag करना, इस से क्या होगा, उस file की जो है, एक copy बन जाएगी, तो इस तरीके से आप जो है, window key plus X, open hidden quick link menu, ये सभी को पता है कि window 10 में जो है, एक hidden menu भी होता है, जो कि हम mouse को यहाँ पर right click करके open करते हैं, ये चीज़ आप जो है, window की shortcut की के through भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको window key और X सांस में press करनी है, जिससे कि ये hidden menu जो है, वो आपका open होके आ जाता है, next shortcut जो है, वो है, magnify screen, अगर आपको screen पे जो है, कुछ zoom in या zoom out करना है, तो जो है, उसके लिए जो है, window 10 में एक shortcut key दी हुई है, आपको जो है, simply क्या करना है, window की press करनी है, और plus वाली key press करनी है, जैसे आप plus वाली key press करते आएंगे, तो ये जो है, zoom हो जाएगा, और minus वाली key से जो है, ये हमें task bar के ये जो app दिखाई दे रहे हैं, इन्हें open करना है, तो इन्हें by number हम open कर सकते हैं, window key के साथ, अगर number key press करेंगे, तो उसी number का app open हो के आजागा, अगर window key के साथ, अगर हम 2 press करते हैं, तो यहां से 1 और 2, ये open हो के आ गया है, इसी तरीके से, अगर window key के साथ, हम 4 press कर सकते हैं तो हमारा calculator open हो गया है तो इस तरीके से भी आप इन अपों को नुमेरिक की मदद से open कर सकते हैं Window key plus number next shortcut हमारे वो है open task manager अगर हमें task manager open करना है तो हम simply task bar में right click करके task manager open करते हैं आप यही काम जो है keyword की मदद से भी कर सकते हैं आपको क्या करना है control alt delete press करना है और यहां से task manager आप open कर सकते हैं last shortcut जो हमारा है वो है open file explorer अगर आप अपने system में file explorer को open करना चाहते हैं तो आपको simply अपने keyword में press करना है window key और e अगर आप window key और e प्रेस करेंगे तो आपका file explorer open हो जाएगा तो उम्मित करता हूँ friend वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करें अपने दोस्तों में share करें और अगर आपको कुछ पूछना है तो आप comment कर सकते हैं और वीडियो पर नए और अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को subscribe करें और बैल आइकन करें जिससे कि हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन और बंदे मात्रम